नमस्कार दोस्तों, आइए जानते राजस्थान की बड़ी खबरें। पहली खबर, अंगूठा काटकर खून से होगा विश्वराज सिंह मेवाड़ का राज तिलक। शौर्य, त्याग और बलिदान की धरती मेवाड़ में ऐतिहासिक परंपरा का निर्वहन होने जा रहा है। मेवाड़ राज परिवार के वरिष्ठ सदस्य महेंद्र सिंह मेवाड़ के निधन के बाद उनके बेटे और नाथद्वारा विधायक विश्वराज सिंह का मेवाड़ की गद्दी के लिए राज तिलक होने जा रहा है। मेवाड़ की गद्दी के लिए कई दस्तूर किए जाएंगे, जिसने राज तिलक के रक्त से किया जाएगा। तलवार की धार से अंगूठे को काटकर तिलक लगाया जाएगा। इस परंपरा का निर्वहन सलूम्बर ठिकानेदार द्वारा किया जाएगा। दस्तूर का यह कार्यक्रम चित्तौड़गढ़ दुर्ग स्थित फतेह प्रकाश महल में किया जाएगा। बाड़मेर में किराए के मकान में रहने वाले दो कॉलेज स्टूडेंट्स के पास दो करोड़ रुपए की ड्रग्स मिली। जांच में सामने आया है कि मकान मालिक हेमराज ने बिना वेरिफिकेशन के तस्करों को मकान किराए पर दिया था। ऐसे में पुलिस ने मकान मालिक को भी आरोपी बनाया है। पुलिस मकान मालिक के खिलाफ भी एनडीपीएस एक्ट की धारा सत्ताईस ए के तहत कार्रवाई करेगी। इसमें मकान मालिक को 10 से 20 साल तक की सजा हो सकती है। विधायक रविंद्र भाटी ने जैन को फटकारा। शिव विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने ग्रामीणों की बिजली से संबंधित शिकायतों को लेकर जूनियर इंजीनियर को खूब फटकारा। उन्होंने ग्रामीणों के बीच जेईएन से कहा, तुझे सरकार किस बात का पैसा देती है? लोग तुझे बुलाते हैं, तू फोन नहीं उठाता, आता नहीं। जेईएन ने सफाई दी, मैं रोज आता हूँ। इस पर विधायक ने उसे लताड़ दिया, चुप कर, तुझे आना भी पड़ेगा और फोन भी उठाना पड़ेगा। ट्रेन पर पत्थर फेंका तो खैर नहीं, ट्रेनों पर पत्थर फेंकने वालों की अब खैर नहीं। रेलवे इसे लेकर काफी गंभीर है। रेलवे सुरक्षा बल ने कार्रवाई के लिए विशेष योजना तैयार की है। कड़े कानूनी प्रावधान किए गए हैं। इसके तहत पत्थरबाजी करने पर आजीवन कारावास तक की सजा हो सकती है। ट्रेनों पर की जाने वाली पत्थरबाजी के बाद आरपीएफ की ओर से ऐसी घटनाओं पर रोक लगाने के लिए विशेष योजना तैयार की गई है। इसके तहत रेलवे स्टेशनों से लेकर ट्रेनों और रेलवे ट्रैकों से गुजरने तक नजर रखने के लिए सीसीटीवी कैमरों से निगरानी बढ़ाई जा रही है। इससे ऐसे अपराध करने वालों पर कार्रवाई आसान हो जाएगी। इसके अलावा आरपीएफ ने स्टेशनों, ट्रेनों और रेलवे क्षेत्रों में विशेष गश्त शुरू की है। सुरक्षा बलों व पुलिस से आपसी समन्वय पर विशेष फोकस किया जा रहा है ताकि घटना होने पर त्वरित कार्रवाई की जा सके। पीएम मोदी ने जैसलमेर में बने रिकॉर्ड की सराहना की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को मन की बात के 116वें एपिसोड में विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा करने के दौरान इस वर्ष सितंबर माह में सीमावर्ती जैसलमेर, जिसमें एक पेड़ मां के नाम अभियान के तहत पौधारोपण के बनाए गए रिकॉर्ड का उल्लेख करते हुए इसकी सराहना की और कहा कि इससे अन्य लोगों को भी प्रेरणा मिल सकेगी। प्रधानमंत्री ने संबोधन के दौरान एक पेड़ मां के नाम अभियान का जिक्र करते हुए कहा कि राजस्थान के जैसलमेर में इस अभियान के द्वारा एक अनोखा रिकॉर्ड बना। यहाँ महिलाओं की एक टीम ने एक घंटे में पच्चीस हजार पेड़ लगाए। श्रीनाथ जी मंदिर मंडल के स्टोर में लगी आग। श्रीनाथ जी मंदिर मंडल कार्यालय के निर्माण विभाग के स्टोर में रविवार को आग लग गई, जिसको कुछ ही समय में दमकल की मदद से काबू कर लिया गया, जिससे बड़ा हादसा टल गया। टेम्पल बोर्ड के सीईओ चेतन त्रिपाठी के अनुसार आज शाम करीब छह बजे मंदिर मंडल कार्यालय परिसर में निर्माण विभाग के स्टोर की छत पर आग लगने की सूचना मिली। आग की सूचना नगर पालिका के फायर ब्रिगेड कार्यालय में दी, जहां से छह बजकर बीस मिनट पर दो दमकल मौके पर पहुंची और आग बुझाना शुरू किया। करीब डेढ़ घंटे की मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया। होटल ढाबों व रेस्टोरेंट में शराब पिलाने पर रोक। राजस्थान में अब शादी की पार्टियों में शराब पार्टियां करने या होटल ढाबों व रेस्टोरेंट में बिना अनुमति के लिए शराब परोसने वालों पर एक्शन होगा। बिना अनुमति के इस तरह की पार्टी करने वालों पर अब आबकारी विभाग की ओर से सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही कहीं पार्टी में अब पांच से अधिक जने एक जगह बैठकर शराब नहीं पी सकेंगे। आबकारी आयुक्त शिव प्रकाश नकाते के मुताबिक जांच में सामने आया है कि ओकेजनली लाइसेंस वाली पार्टियों, विवाह समारोहों एवं अन्य आयोजनों में अन्य राज्यों की मदिरा या ऐसी मदिरा धड़ल्ले से परोसी जा रही है। इनकी राजस्थान की आबकारी ड्यूटी भुगतान नहीं की गई है। जयपुर में लागू होगी क्यूआर कोड व्यवस्था। जयपुर शहर में कई अवैध ई रिक्शा भी चल रहे हैं, लेकिन क्यूआर कोड व्यवस्था लागू होने के बाद अवैध ई रिक्शा की पहचान हो जाएगी, इन्हें बाहर कर दिया जाएगा। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन मांगेंगे। एक व्यक्ति एक ही ई रिक्शा का संचालन कर सकेगा। अधिकारियों के मुताबिक आरटीओ की ओर से दिसंबर तक दो महीने में क्यूआर कोड जारी करने की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। ऑनलाइन आवेदन करने वाले चालकों को क्यूआर कोड दिए जाएंगे। इसके लिए डीओआईटी की ओर से एक सॉफ्टवेयर तैयार करवाया जा रहा है। राजस्थान को अगले साल मिलेगी एक और सौगात। मेडिकल सुविधाओं का सेंटर अगले चरण में बोरावास होगा। शहर के करीब 25 किलोमीटर दूर यहाँ प्रदेश की दूसरी मेडिकल यूनिवर्सिटी बन रही है। पहले चरण में 100 करोड़ का बजट मिला और 35 प्रतिशत का सिविल वर्क पूरा हो चुका है। अगले साल यानी 2025 में इसका निर्माण पूरा होगा। खास बात यह है कि इसी परिसर में नया मेडिकल कॉलेज व अस्पताल भी बनेगा, जिससे चिकित्सा सुविधाओं का विस्तार भी होगा।
दस गुना पेड़ लगाने की शर्त पर रेलवे प्रोजेक्ट को मंजूरी। हाई कोर्ट ने 10 गुना पेड़ लगाने की शर्त पर रेलवे के एक प्रोजेक्ट को मंजूरी दी है। यह मंजूरी रेलवे के गति शक्ति योजना के तहत मल्टी कार्गो टर्मिनल के लिए दी गई। जस्टिस इंद्रजीत सिंह और जस्टिस विनोद कुमार भारवानी की खंडपीठ ने यह आदेश मेरिडियन फाउंडेशन की ओर से दायर जनहित याचिका को निस्तारित करते हुए दी। याचिका में कंपनी को पेड़ काटने के लिए दी गई एनओसी और प्रशासन की ओर से पेड़ काटने के लिए जारी नीलामी आदेश को रद्द करने की मांग की गई थी। याचिका में कहा गया था कि प्रशासन ने पेड़ काटने की अनुमति देने से पहले ऐसा कोई विकल्प नहीं तलाशा जिससे कम से कम पेड़ काटे जाएं। वसुंधरा बोली, सांप से कितना ही प्रेम कर लो, जहर उगलेगा ही। पूर्व सीएम वसुंधरा राजे ने कहा, महाराणा प्रताप का जीवन हमें बताता है कि सांप से कितना ही प्रेम कर लो, वह अपने स्वभाव के अनुरूप कभी न कभी तो आप पर जहर उगलेगा ही। सिर कटा लो, लेकिन दुश्मन के सामने कभी सिर मत झुकाओ। जब तक लक्ष्य प्राप्ति न हो जाए तब तक जागते रहो। वसुंधरा राजे झालरापाटन में महाराणा प्रताप की प्रतिमा के अनावरण कार्यक्रम में बोल रही थीं। साथ ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर भी पोस्ट किया। राजे ने कहा, बादल कुछ देर तो सूरज को अदृश्य कर सकते हैं, सूर्य की दमक को रोकने का सामर्थ्य उनमें नहीं। महाराणा प्रताप के जीवन से यह सीखना चाहिए है कि पीठ पीछे वार नहीं करें, लोग पीठ में छुरा घोंपने में माहिर होते हैं। दस का सिक्का मशीन में डालते ही निकलेगा थैला। सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग पर रोकथाम के लिए अब शहर में थैला बैंक बने हैं। इसके लिए दो स्थानों पर ऑटोमेटिक क्लॉथ बैग वेंडिंग मशीनें लगाई गई हैं। इन मशीनों में दस रुपए का सिक्का डालते ही वेंडिंग मशीनों से थैला बाहर निकलेगा। नगर निगम और रोटरी क्लब आद्या के प्रयासों से कोटगेट सब्जी मंडी के पास, सादुल स्कूल के पास व गंगा शहर मुए बाजार राजकीय अस्पताल के आगे automatic cloth bag vending machine स्थापित की गई है। निगम महापौर सुशीला कंवर राजपुरोहित और संभागीय आयुक्त वंदना सिंघवी ने इन वेंडिंग मशीनों का उद्घाटन किया। इन मशीनों से आमजन 24 घंटे थैले प्राप्त कर सकते हैं। सलूम्बर में बीएपी की हार पर राजकुमार रोत बोले, निर्दलीय प्रत्याशी के वोट बीजेपी उम्मीदवार में जोड़े। राजस्थान में विधानसभा की सात सीटों पर उपचुनाव के नतीजे शनिवार को घोषित कर दिए गए हैं। बीजेपी को सात में से पांच सीट पर जीत मिली है। वहीं कांग्रेस और बीपी ने एक एक सीट पर जीत दर्ज की है। हनुमान बेनीवाल उपचुनाव में अपना किला बचाने में सफल नहीं हो पाए और उनकी पत्नी कणिका बेनीवाल खींवसर से चुनाव हार गईं। बीएपी को चौरासी के साथ सलूम्बर सीट पर भी जीत की उम्मीद थी। हालांकि भारत आदिवासी पार्टी के जितेश कटारा बीजेपी की शांता अमृतलाल मीणा से मात्र 1200 वोट से हार गए। सलूम्बर में हार के बाद बीपी सांसद राजकुमार रोत ने सवाल उठाए। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो में राजकुमार रोत ने कहा, सलूम्बर विधानसभा में गड़बड़ियां हुई हैं। बीएपी प्रत्याशी जितेश कटारा एक तरफा बहुमत से जीत रहे थे। अंतिम दो तीन राउंड में गड़बड़ी की गई। उसकी शंका होने पर हमारे प्रत्याशी ने रिकाउंटिंग की मांग की, लेकिन उस दौरान बीजेपी के पदाधिकारियों द्वारा रिटर्निंग अधिकारी पर दबाव बनाकर प्रमाण पत्र की प्रक्रिया करवा दी। दौसा में बीजेपी हार रही थी, वहां पर दो से ढाई हजार वोट का अंतर था, रिकाउंटिंग हो सकती है। सलूम्बर में हजार वोट का अंतर था तो रिकाउंटिंग क्यों नहीं करवाई? भैरव अष्टमी पर्व भैरवनाथ के अभिषेक पूजन और धार्मिक अनुष्ठानों के साथ मनाया गया। शहर से ग्रामीण क्षेत्रों में स्थित भैरव मंदिरों में बाबा के जयकारों की गूंज रही। मंदिरों में बड़ी संख्या में श्रद्धालु दर्शन पूजन के लिए पहुंचे। भैरव प्रतिमाओं को तेल सिंदूर से अभिषेक, पूजन, श्रृंगार कर आरती की गई। घरों और मंदिरों में भैरव स्तोत्र पाठ, मंत्र जाप और भजनों के आयोजन हुए। दिल्ली से आई एनसीबी की टीम ने जोधपुर में पकड़ी नशीली दवाइयां। राजस्थान में दिल्ली से आई सेंट्रल ब्यूरो ऑफ नारकोटिक्स की टीम ने नशीली दवाइयों को लेकर बड़ी कार्रवाई की है। जोधपुर में एक बस से चौबीस हजार नशीली टेबलेट बरामद किया है। वहीं दूसरी ओर दिल्ली की ही टीम ने रविवार को जिले के बालेसर कस्बे में एक दवा विक्रेता के यहां कार्रवाई कर उसे पकड़ा है। टीम ने दोनों मामलों में कार्रवाई कर आरोपियों को अपने साथ दिल्ली ले गई है। रोड लाइटों की बनेगी कुंडली। नगरीय क्षेत्र में विद्युत पोल पर लगी लाइटों की कुंडली तैयार होगी। वार्ड अनुसार होने वाले सर्वे में प्रत्येक पोल पर लगी लाइटों की संख्या सहित चालू व बंद लाइटों की जानकारी जुटाई जाएगी। साथ ही ऐसे विद्युत पोल भी चिन्हित किए जाएंगे जिन पर एक भी रोड लाइट नहीं लगी हुई है। रोड लाइटों के वार्ड अनुसार सर्वे के लिए निगम ने एक प्रारूप भी तैयार किया है। इस प्रारूप के अनुसार सभी वार्डों में लगी रोड लाइटों की जानकारी जुटाई जाएगी। निगम उपायुक्त यशपाल आहूजा की ओर से आदेश जारी किया गया है। इसमें सात दिवस में सर्वे कार्य को पूरा करने के लिए कहा गया है। अधिशासी अभियंता विद्युत के निर्देशन में समस्त कनिष्ठ अभियंता विद्युत की टीम का गठन किया गया है। हनुमान बेनीवाल ने पत्नी की हार को मूंछ दाढ़ी से जोड़ा। राजस्थान उपचुनाव में खींवसर विधानसभा सीट पर आरएलपी की उम्मीदवार कनिका बेनीवाल की हार से पार्टी प्रमुख हनुमान बेनीवाल को बड़ा झटका लगा है। उन्होंने पत्नी की हार के कारणों को मूंछ दाढ़ी वाले बयान से जोड़ते हुए पैसे बांटने का आरोप भी लगाया है।
दिल्ली, राजस्थान और हरियाणा यात्रियों के लिए खुशखबरी। भारतीय रेल ने राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा के रेल यात्रियों के लिए खुशखबरी वाला ऐलान किया है। अब इन राज्यों की यात्रा करने वालों को 48 स्पेशल ट्रेनों में रेगुलर यात्रा करने को मिलेगा। उत्तर पश्चिम रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी कैप्टन शशि किरण के अनुसार 1 जनवरी 2025 से निम्नानुसार 48 स्पेशल रेल सेवाएं अब नियमित गाड़ी संख्या से संचालित होंगी। राजस्थान में आर्चर की वापसी। सऊदी अरब के जेद्दा में चल रहे आईपीएल 2025 नीलामी में सभी टीम अपना स्क्वाड मजबूत बनाने पर ध्यान दे रही है। इसी बीच राजस्थान रॉयल्स ने भी मेगा ऑक्शन में अपना खाता खोल लिया है। टीम ने पहले ही अपने छह खिलाड़ियों को रिटेन कर लिया था। इसके बाद ऑक्शन में उतरी टीम ने सबसे देरी से अपना पहला खिलाड़ी खरीदा। राजस्थान अभी तक उन्यासी करोड़ के अधिकतम बजट को पूरा इस्तेमाल कर चुका है। इसके बाद फ्रेंचाइजी सिर्फ इकतालीस करोड़ रुपए के पर्स के साथ ऑक्शन में उतरेगी, जिसमें उसे 19 खिलाड़ी और खरीदने हैं। नवनिर्वाचित विधायकों ने सीएम भजनलाल से की मुलाकात। सीएम भजनलाल ने सलूम्बर से विधायक शांता देवी, झुंझुनू से विधायक राजेंद्र भांबू, देवली उनियारा से विधायक राजेंद्र गुर्जर, रामगढ़ से विधायक सुखवंत सिंह, खींवसर से विधायक रेवंतराम डांगा को जीत की बधाई देते हुए दुपट्टा पहनाकर उनका स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने विधायकों से बातचीत में कहा कि एक जनप्रतिनिधि के रूप में आपके निर्वाचन क्षेत्र प्रदेश की जनता के प्रति आपकी जिम्मेदारी बढ़ गई है। राजस्थान में कोहरे का अलर्ट, जयपुर में रात के तापमान में बढ़ोतरी। राजस्थान में सर्दी के तल्ख तेवर है। रात के पारे में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। सबसे कम न्यूनतम तापमान माउंट आबू में पाँच डिग्री दर्ज किया गया। इसके अलावा आठ शहरों में रात का पारा 10 डिग्री से नीचे दर्ज किया गया। फतेहपुर में 8.4 डिग्री, जालोर में 8.7 डिग्री तापमान दर्ज किया गया। भीलवाड़ा में 9.4, सीकर में 9.8, चित्तौड़गढ़ में 9.8 डिग्री तापमान दर्ज किया गया। 9.6, डबोक में 9.6 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। ब्यूटी क्वीन बनने देश भर से जयपुर पहुंची मॉडल्स। पिंक सिटी में होने वाले national level beauty pageant Ananta Miss and Mrs India Glam के ऑडिशन रविवार को वैशाली नगर स्थित रोसाडो लग्जरी लाउंज में आयोजित किए गए, जो 30 दिसंबर को अनंता रिसोर्ट में होगा। इस ब्यूटी पेजेंट के लिए देश और राज्य के विभिन्न क्षेत्रों से आई करीब 1500 गर्ल्स ने ऑडिशन के दौरान कैटवॉक की। जजेस के समक्ष डांस, सिंगिंग, मिमिक्री, पोएट्री आदि प्रस्तुत कर शो के फिनाले में अपनी जगह बनाने के लिए दावेदारी पेश की।
झालावाड़ के डग क्षेत्र में रविवार को रुद्राक्ष सेवा संस्थान एवं जैन सोशल ग्रुप डग के संयुक्त तत्वावधान में स्वैच्छिक रक्तदान शिविर का आयोजन सरकारी अस्पताल में रविवार को किया गया। शिविर में 131 यूनिट रक्त संग्रहित किया। रक्त एकत्रित करने वाली team SRG hospital Jhalawar, Rudhira blood bank Jhalawar, new medical Kota ने रक्त एकत्रित किया गया। इस रक्त को आवश्यकता पड़ने पर क्षेत्र के जरूरतमंद मरीजों को उपलब्ध करवाया जाएगा। 12 जनवरी को होंगे माली समाज विकास समिति के चुनाव। चौमू के रिंग्स रोड स्थित सैनी समाज सभा भवन में रविवार को माली समाज विकास समिति की कार्यकारिणी की बैठक आयोजित की गई। यह बैठक माली समाज विकास समिति अध्यक्ष घीसालाल सैनी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। बैठक में सर्वसहमति से नई प्रबंध कार्यकारिणी के गठन के लिए आगामी 12 जनवरी 2025 रविवार को चुनाव करवाने का निर्णय लिया गया। यह थी आज राजस्थान की बड़ी खबरें।